दोस्तों, पैसों की ज़रूरत पड़ने पर समय से पहले FD तोड़ने का अगर कर रहे हैं प्लान तो उससे पहले इसका पूरा गणित समझ लीजिए। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, अगर आपको किसी क्राइसिस की वजह से पैसों की समस्या का सामना करना पड़ रहा है तो आपकी FD आपको इस समस्या से निकाल सकती है। आप ज़रूरत पड़ने पर समय से पहले भी इसके पैसे निकाल सकते हैं। हालांकि इस पर कुछ पेनल्टी भी देनी होती है। हम आपको बैंक की इसी सुविधा के बारे में बता रहे हैं। कितना मिलेगा ब्याज? अगर आप समय से पहले FD तोड़वा रहे हैं तो आपको उस दर से जिस पर आपने FD की है ब्याज नहीं मिलेगा। जैसे कि मान लीजिए आपने एक लाख रुपए की FD एक साल के लिए छः परसेंट की दर से कराई, लेकिन आप उसे छः महीने बाद ही तोड़ लेते हैं और छः महीने की FD पर पाँच परसेंट सालाना की दर से ब्याज मिल रहा है, तो ऐसे में बैंक आपके पैसों पर पाँच परसेंट की दर से ब्याज देगा, ना कि छः परसेंट की दर से। कितनी देनी होगी पेनल्टी? देश के सबसे बड़े बैंक एसबीआई के नियम के अनुसार अगर कोई व्यक्ति पाँच लाख रुपए तक की FD कराता है तो उसे FD मैच्योर होने से पहले ब्रेक करने पर 0.5 परसेंट की पेनल्टी देनी पड़ेगी। इसी तरह से पाँच लाख से ज़्यादा और एक करोड़ से कम की FD पर एक परसेंट पेनल्टी समय से पहले ब्रेक करने पर देनी होगी। अवधि के हिसाब से ब्याज सुनिश्चित करने के बाद उसमें से FD की रकम के हिसाब से 0.5 या एक परसेंट ब्याज की कटौती करके आपको आपका पैसा दिया जाता है। ज़्यादातर बैंक एक परसेंट तक ही पेनल्टी वसूलते हैं। दोस्तों, इसका पूरा गणित इस तरीके से है। अगर आप एक लाख रुपए की FD एक साल के लिए कराते हैं जिस पर आपको छः परसेंट सालाना ब्याज मिलना है, ऐसे में एक साल पूरा होने पर आपको एक लाख छः हज़ार एक सौ सड़सठ रुपये मिलेंगे। वहीं अगर आप छः महीने बाद पैसे निकालते हैं तो इस पर पाँच परसेंट की दर से ब्याज मिलेगा। इसके अलावा जीरो पॉइंट फाइव परसेंट की पेनल्टी भी वसूली जाएगी। ऐसे में आपको छः महीने बाद पैसा निकालने पर कुल एक लाख दो हज़ार चार सौ उनहत्तर रुपये मिलेंगे। दोस्तों, इस पेनल्टी से बचने के लिए FD पर ले सकते हैं लोन। इसके तहत FD की वैल्यू का 90 परसेंट तक आप लोन ले सकते हैं। मान लीजिए आपकी FD की कीमत डेढ़ लाख रुपए है तो आपको एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये लोन मिल सकता है। अगर आप FD पर लोन लेते हैं तो आपको फिक्स्ड डिपॉजिट पर मिलने वाले ब्याज से एक से दो परसेंट ज़्यादा ब्याज देना होगा। जैसे मान लीजिए कि आपकी FD पर चार परसेंट ब्याज मिल रहा है तो आपको पाँच से छः परसेंट ब्याज दर पर लोन मिल सकता है। तो दोस्तों, ये जानकारी थी Premature FD तोड़ने के बारे में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।